हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ऑल्टरनेटिव करंट और वोल्टेज किस तरह से इंड्यूस होता है और उसकी डायरेक्शन ऑल्टरनेटिवली कैसे चेंज होती है। तो इस टॉपिक का नाम है revolution of rectangular coil in uniform magnetic field, ठीक है। साथ में दे दिया है ऑल्टरनेटिव वोल्टेज एंड करंट। तो ये ब्लैक लाइन से मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन शो हो रही है और ए बी सी डी ये एक rectangular coil है जिसकी दो डायग्राम हमने बना रखे हैं, क्योंकि जब ये रोटेट करती है तो इसमें बताया जाएगा कि ये करंट अपनी डायरेक्शन कैसे चेंज करता है। इसमें हम यूज़ करेंगे फैराडे राइट फ्लेमिंग्स, एक तो लेफ्ट हैंड रूल होता है, एक होता है राइट हैंड रूल। तो राइट हैंड रूल को यूज़ करेंगे हम इसमें इसकी डायरेक्शन को समझने के लिए, क्योंकि जब ये रोटेशन में होगी ये कोइल तो इसमें मोशन होगा, तो मोशन की वजह से इंडक्शन होगा और डायरेक्शन इसकी चेंज होगी रोटेशन की, तो इसमें करंट के इंडक्शन की डायरेक्शन भी, जो इंड्यूस करंट इसमें करंट जो इंड्यूस हुआ है उसकी डायरेक्शन भी इसके मोशन के साथ साथ चेंज होगी, उसी को हमें इसमें क्लियरली समझना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो कोइल कैसी हो सकती है, जैसे ये एक रेक्टेंगुलर शेप है मोबाइल की, ये एक रेक्टेंगुलर बॉडी है, तो इसको हमें ऐसी ही बॉडी होगी, वो वो कोइल की फॉर्म में होगी, ये तो सॉलिड है इस लेमिना टाइप, लेकिन वो बीच में से खोखली यानी वायर से बनी होगी, है ना, कोइल जैसे होती है। तो जब हम इसको रोटेट करेंगे तो हम समझे रोटेट किस तरह से कर सकते हैं। देखो इस तरह से भी रोटेट कर सकते हैं इसको, ऐसे और ऐसे भी रोटेट कर सकते हैं, ठीक है। तो रोटेशन में हम स्टार्ट करेंगे रोटेट करना। अभी ये अपनी जीरो पोजीशन पर है, यानी जीरो डिग्री है मैग्नेटिक फील्ड के रेस्पेक्ट में, यानी जिस डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में ये है। तो अगर देखा जाए तो मैग्नेटिक लाइन अगर फिंगर्स हैं तो एक भी फिंगर इसमें को पास नहीं हो रही है, लेकिन जैसी ये रोटेट करेगी तो पहले वन फिंगर टच करेगी, फिर दो फिंगर, फिर थ्री फिंगर और फिर फाइनल सारी सारी फिंगर्स इस कोयल को टच कर जाएंगी, यानी फिंगर मीन्स मैग्नेटिक फील्ड को टच कर जाएंगी। तो रोटेशन मीन्स जैसे इसको हम इस तरह से रोटेट करेंगे तो इस ये जीरो पोजीशन है और इस तरह से पोजीशन रोटेट करेंगे तो नब्बे डिग्री का केस हो गया अभी ये, यानी अपना साइकिल का एक चौथाई पार्ट इसने रोटेट कर लिया। फिर ऐसे रोटेट करेंगे इसको, अब इसने अपनी हाफ साइकिल कंप्लीट कर ली और एक बार फिर ऐसे घूम के फिर इस तरह से आ जाएगा ये कोइल। तो अब हम कहेंगे इसकी एक साइकिल पूरी होगी, ठीक है। तो जैसे हमारी ये फिंगर है, ठीक, ये मैग्नेटिक, मैंने मान लिया मैग्नेटिक लाइन को शो कर रही है, और जब ये कोइल इस तरह से रोटेट होगी तो पहले वन फिंगर को टच करेगी, फिर दूसरी को, फिर तीसरी को, फिर चौथी को, है ना। तो इस कंडीशन में जब वो चौथी फिंगर को टच करेगी तो उस स्थिति में यहाँ पर चूँकि इंडक्शन होगा, क्योंकि ये फिंगर्स मैग्नेटिक फ़ील्ड को अगर शो करेंगी और ये घूमे, ये रोटेट करेगी हमारी कोयल तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की वजह से यहाँ करंट इंड्यूस होगा और जैसे जैसे मैग्नेटिक लाइन की नंबर ऑफ़ क्वांटिटी बढ़ती चली जाएगी टच करने की, वैसे वैसे मैग्नेटिक फ़ील्ड की जो इंड्यूस करंट की उसकी मैग्नीट्यूड भी बढ़ती रहेगी। तो 90 डिग्री के केस में ये सबसे ज़्यादा लाइन को टच करेगी तो 90 डिग्री के केस में करंट की वैल्यू सबसे ज़्यादा हो जाएगी। तो जैसे जैसे देखें ज़रा, ये मैंने ग्राफ बना रखा है यहाँ पर ऑल्टरनेट करंट का। तो जैसे जैसे हम इसको घुमाएँगे वैसे वैसे करंट का जो मैग्नीट्यूड है बढ़ता चला जाएगा और ये ज़ीरो डिग्री है यहाँ पर यहाँ पर 90 डिग्री का केस है ये ये 90 डिग्री का केस है, ये पूरा 180 का है और जब 180 पर आ जाता है तो एक भी लाइन पास नहीं होती तो ये फिर करंट ज़ीरो हो गया। फिर अपोजिट 273 पर फिर सबसे ज़्यादा लाइन पास हो गई और 360 पर ये पूरा अपना एक साइकिल पूरा कर लेती है। ठीक है, इस तरह से तो इसकी वैल्यू चेंज होती है कि पहले वन फिंगर है तो कम करंट, सेकंड फिंगर यानी कुछ ज़्यादा मैग्नेटिक लाइन अगर कट करेंगे तो ज़्यादा, और 90 डिग्री पर सारी की सारी मैग्नेटिक लाइन को टच करेगी हमारी कोयल तो उस कंडीशन में करंट की वैल्यू सबसे ज़्यादा हो जाएगी। यानी 90 डिग्री केस में मैग्नेटिक करंट की वैल्यू जो इंडक्शन करंट है उसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होगी, जीरो डिग्री पर जीरो, वन एट्टी पर जीरो, ठीक है, टू सेवेंटी पर फिर मैक्सिमम अपोजिट डायरेक्शन में, यानी इसने अपनी डायरेक्शन चेंज कर दी अब करंट ने, इसको हम नेक्स्ट टॉपिक में समझेंगे। और 360 में फिर ये जीरो हो जाती है, फिर घूमना कंटिन्यू रहता है तो फिर दोबारा करिए इस तरह से अपनी मैक्सिमम वैल्यू पर जाएगी इस तरह से, और ये फिर मिनिमम वैल्यू पर आए, इस तरह से ये प्रोसेस चलता रहता है। तो ये तो रही बात कि मैग्नेटिक फील्ड के इफेक्ट से, यानी मैग्नेटिक लाइन के इफेक्ट से करंट की वैल्यू किस तरह से अपनी जीरो वैल्यू से मैक्सिमम वैल्यू पर जाती है और मैक्सिमम वैल्यू से जीरो वैल्यू पर आती है। अब हम बात चर्चा करेंगे कि ये करंट अपनी डायरेक्शन कैसे चेंज कर सकती है, तो इसे समझेंगे हम जो फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल है उसकी मदद से। तो राइट हैंड रूल क्या कहता है? राइट हैंड रूल कहता है कि अगर हम अपने राइट हैंड की फिंगर्स को इस तरह से एडजस्ट करें कि वो तीनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो जाएं, तो थंब जो होता है वो मोशन की डायरेक्शन को शो करता है, और सॉरी हाँ थंब मोशन की डायरेक्शन को शो करता है, और बीच की फिंगर ये फिंगर मैग्नेटिक फील्ड की और लास्ट फिंगर करंट की डायरेक्शन शो करती है। तो हमारे यहाँ क्या है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन तो ये है और मोशन की डायरेक्शन ये जब कोई इस ऐसे घूमेगी, ठीक है, तो ऐसे, तो ये एडी साइड दिख रही होगी डायग्राम में, एडी साइड, तो जब मैं अपने हैंड को इस तरह से घुमाऊंगा तो एडी साइड ऊपर को है ना रोटेट करेगी, तो थंब की डायरेक्शन ऊपर को है, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन मेरे राइट हैंड साइड में, राइट हैंड डायरेक्शन में, तो ये थर्ड फिंगर जो है ये ऐसे है, ठीक है। तो इस डायरेक्शन में करंट ए से डी की तरफ चलेगा और उसी तरह सी बी में सी से बी की तरफ को करंट इंड्यूस होगा, ठीक है। अब ये घूमते घूमते क्या होगा, जैसे ए डी डायरेक्शन है, ये ये डायग्राम में क्लियर दिख रहा होगा ए डी डायरेक्शन। अब ये साइड ऊपर को उठ रही है, ठीक है। अब ऐसे चलते चलते इसने अपना आधा साइकिल पूरा कर लिया। अब ए डी डायरेक्शन ऊपर के जाने के बाद नीचे को जाएगी, ठीक है, ठीक है, ए डी डायरेक्शन ऊपर की जगह नीचे को जाएगी। तो जैसे ही ये नीचे को जाएगी तो मोशन की डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। मोशन की डायरेक्शन चेंज होने के साथ साथ ये अपनी करंट की डायरेक्शन को भी चेंज कर देगी। कहने का मतलब ये है ए डी यहाँ से ए से डी की तरफ है, जब ये ऊपर को उठ रहा था ये पार्ट, ठीक है, इस तरह से ये ऊपर को चल रहा था तो ए से डी की तरफ करंट थी। और जब ये पार्ट डी से है ना घूम के ये इस साइड आ गया, अब ये घूम के, तो ये डी ए अब यहाँ पर ऊपर की जगह नीचे की तरफ को मूव होगी, ठीक है, इस तरह से। तो इसकी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी। तो पहली कंडीशन में ए से डी की तरफ को करंट चला और दूसरी कंडीशन में डी से ए की तरफ को करंट चला। किस लॉ के अकॉर्डिंग, फ्लेमिंग्स के राइट हैंड लॉ की अकॉर्डिंग, ठीक है। तो जिस तरह से यहाँ पर करंट ने अपनी डायरेक्शन चेंज कर दी, क्योंकि करंट तो ए डी, ए से डी की तरफ चल रहा था, लेकिन जैसे ही रोटेशन पूरा हुआ है ना, हाफ साइकिल पूरी हुई, तो फिर ये इसने करंट ने भी डायरेक्शन चेंज कर दी, देखो डी से ए की तरफ। यानी कहने का मतलब ये है, अगर मैं यहाँ पर एक सर्किट बना दूँ, ये एसी सोर्स है कोई और ये कोई सर्किट है, तो कहने का मतलब यह हुआ कि एसी सर्किट, एसी करंट जो होता है वो कंटिन्यू अपनी डायरेक्शन चेंज करता है। पहले तो वो इस तरह से घूमेगा, मैंने मान लिया ये प्लस हो गया, ये माइनस हो गया। थोड़ी देर में क्या होता है, ये माइनस हो जाता है और ये प्लस होता है, और ये करंट इस तरह से चलेगा अब ऐसे। तो पहले तो ऐसे चला था ये, है ना, एंटी क्लॉकवाइज, फिर क्लॉकवाइज चल गया। तो इस तरह से जो एसी करंट होता है ऑल्टरनेटिवली अपनी डायरेक्शन चेंज करता है। क्यों करता है? क्योंकि हमें पता लग गया कि जब कोई कोइल मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट करती है तो जब वो ऊपर की तरफ मोशन करती है तो करंट की डायरेक्शन ए से डी की तरफ होती है कोइल में, और जब इस साइड की डायरेक्शन के मोशन की डायरेक्शन ए डी के मोशन की डायरेक्शन जैसी चेंज होगी, ऊपर की जगह ये नीचे की तरफ जाएगी, तो ए से डी की तरफ ना होगा करंट की डायरेक्शन, डी से ए की तरफ हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें जैसे जैसे हमारी कोइल रोटेट करेगी तो रोटेशन के साथ साथ उसमें इंडक्शन, जो करंट का जो इंडक्शन होगा वो अपनी डायरेक्शन को ऑल्टरनेटिवली चेंज करेगा। तो ये ग्राफ में शो भी हो रहा है। तो पहले हाफ में करंट अपनी मैक्सिमम पर गया, ठीक है, ये हमारे पास कोइल है, और अगर मैं इसको रोटेट कराऊं, देखो इस कंडीशन में ये 90 डिग्री पर पहुंच गया, तो इस कंडीशन में ये मैक्सिमम करंट होगी और ये पूरा अपना आधा साइकिल पूरा कर गया। अब ये जीरो हो गया, देखो 180 पर करंट क्या हो गया यहाँ पर, जीरो हो गया।
इसके बाद मैं ऐसे कंटिन्यू घुमाऊंगा तो ये वाला पोर्शन कोयल का जो इस कंडीशन में स्टार्टिंग में ऊपर को चल रहा था, अब ये नीचे को जाएगा। जब नीचे को जाएगा तो करंट की डायरेक्शन क्या होगी यहाँ पे, डी से ए, यानी करंट की डायरेक्शन चेंज हो गई। पहले था ये ऐसे क्लॉकवाइज, अब हो गया ये यहाँ पर एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, इस तरह से ये यहाँ से ऐसे एंटी क्लॉकवाइज हो गया। यानी इस तरह से अगर रोटेशन के दौरान जो करंट इंड्यूस होता है उसकी डायरेक्शन अल्टरनेटिवली चेंज होती है, इसी को हम अल्टरनेट करंट बोलते हैं और इससे रिलेटेड जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ उसको alternative voltage बोलते हैं। तो इसका एक्सप्रेशन हम ड्राइव करेंगे, जिसे करेंगे हम अपने नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। तो बच्चों पिछले सेक्शन में हमने पढ़ा कि रोटेशन के दौरान जब कोई कोयल किसी मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट करती है तो अल्टरनेटिव करंट और वोल्टेज इंड्यूस होते हैं। अब हम इस सेक्शन में बात करेंगे कि भाई ये जो इंडक्शन होता है इसका फॉर्मूला क्या है, इसका एक्सप्रेशन क्या है। तो हमें पता है जो फ्लक्स पास हो रहा है इसमें मैग्नेटिक फील्ड इनटू इसका कोयल का एरिया और साथ में कॉस थीटा या कॉस ओमेगा टी। हम इस तरह से फ्लक्स का फॉर्मूला मालूम है B A cos omega T या बी ए कॉस थीटा होता है और इंड्यूस ई एम एफ होता है चेंज ऑफ फ्लक्स, ठीक है। तो अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट कर दें d phi upon d t तो ये हो जाएगा, क्योंकि फ्लक्स का rate of change of flux लेंगे हम यहाँ पर, तो ये हो जाएगा B A cos omega T का होता है माइनस का साइन ओमेगा टी और ओमेगा टी का ओमेगा, जिसके हम यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो माइनस का साइन यहाँ पे ले लेंगे, minus d phi upon d t हो जाएगा E according to Faraday first law, और N B A omega, N number of turn ले लेंगे हम यहाँ पर, साइन ओमेगा टी, ठीक है। ई की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, जब साइन ओमेगा टी क्या होगा, one. Sine omega T one कब होगा, जब एंगल नब्बे डिग्री होगा यहाँ पर। तो हम इसको मैथमेटिकली भी क्लियर कर सकते हैं। तो ई की वैल्यू मैक्सिमम कब होगी, जब साइन ओमेगा टी क्या होगा, ओमेगा टी नब्बे डिग्री है, साइन ओमेगा टी की वैल्यू वन होगी, ठीक है। तो साइन ओमेगा टी की वन के इसमें क्या हो जाएगा, ई बराबर ई को ई ना लिख के ई नॉट लिखेंगे, एन बी ए ओमेगा, ठीक है, डब्लू नहीं होगा, ओमेगा लिख लो इसको। तो ये maximum peak value of current, इसको एम्पलीट्यूड भी बोलते हैं। इसके साथ इस इक्वेशन को हम लिख सकते हैं E is equal to E naught sine omega T या V is equal to V naught sine omega T या I is equal to I naught sine omega T.
इसी इक्वेशन से हम क्लियरली इसको एक्सप्लेन भी कर सकते हैं कि इसकी वैल्यू चेंज कैसे हो रही है, ठीक है। यहाँ पर जीरो डिग्री रख दो तो ये पोजीशन आ जाएगी, आई की वैल्यू जीरो हो जाएगी। 90 डिग्री पर ये मैक्सिमम हो जाएगा, आई बराबर आई नॉट हो जाएगा। इसको पीक वैल्यू ऑफ करंट या पीक वैल्यू ऑफ वोल्टेज बोल सकते हैं। 180 पर अगेन ये जीरो हो जाएगी। यहाँ 270 पर ये माइनस वन होता है, 270 साइन 270, तो ये नेगेटिव डायरेक्शन में I is equal to minus I naught हो जाएगा, ठीक है। और 360 रख दो तो फिर अगेन ये इसी लाइन को टच कर रही है, इसका मतलब ये ओरिजिन यानी जीरो वैल्यू को चेंज करेगी। 360 पर ये फिर जीरो हो जाएगी। तो इस तरह से ये हुआ हमारा ऑल्टरनेटिव करंट और वोल्टेज का इंडक्शन। इसमें ये हमने साथ में साथ ये पीक वैल्यू भी पढ़ लिया कि we not क्या है, peak value of voltage, alternative voltage, क्योंकि पीक वैल्यू का वर्ड इसलिए यूज़ किया क्योंकि यहाँ पर वैल्यू लगातार चेंज हो रही है। तो एक पोजीशन ऐसी आ रही है कि जहाँ पर वैल्यू मैक्सिमम है, उसी वैल्यू को हम पीक वैल्यू या एम्पलीट्यूड बोलते हैं। ये साइकिल है, ठीक है, एक साइकिल यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है 360 के केस में। और एक साइकिल में जितना टाइम लगता है उसी को बोलते हैं हम टाइम पीरियड, जिसको हम लिख सकते हैं T is equal to two pi by omega, clear. और एक साइकिल में, आ, एक सेकंड में जितनी साइकिल, नंबर ऑफ साइकिल होते हैं उसको हम फ्रिक्वेंसी बोलते हैं। यानी टी टाइम में जो साइकिल होगी, टी सेकंड में जो साइकिल होगी वो वन होगी, और वन सेकंड में होगी one upon T, one upon T. तो वन सेकंड में जो साइकिल होगी वो होगी वन अपॉन टी, और वन सेकंड में नंबर ऑफ साइकिल को हम फ्रिक्वेंसी बोलते हैं। तो ये वन अपॉन टी किसके बराबर हो जाएगा यहाँ पर, फ्रिक्वेंसी के, एफ वन अपॉन टी। और इसका मतलब टाइम का उल्टा हो गया, तो एफ को लिख सकते हैं हम टू पाई, सॉरी उल्टा कर दो इसको, टू पाई बाई ओमेगा के प्लेस पे ओमेगा अपॉन टू पाई कर दिया, तो यहाँ से ओमेगा आ गया two pi F, two pi F. तो हमारे इंडिया में जो फ्रिक्वेंसी होती है यहाँ पर अलाउ फ्रिक्वेंसी वो फिफ्टी हर्ट्स होती है। तो एफ की वैल्यू क्या होती है हमारे इंडिया में, जब कुछ भी हो सकती है वैसे तो ये, तो हमारे हमारी इंडिया में होती है फिफ्टी हर्ट्स। हर्ट्स क्या है, फ्रिक्वेंसी की यूनिट है, ठीक है। इसमें एक टर्म और है अल्टरनेट करंट से जुड़ी हुई, जिसको कहते हैं हम फेज। फेज क्या होता है अभी हम इसको इसी सेक्शन में, इसके अगले सेक्शन में हम इसको एक्सप्लेन करेंगे। तो बच्चों पिछले सेक्शन में हमने ऑल्टरनेट करंट और वोल्टेज किस तरह से इंड्यूस होता है और उसकी डायरेक्शन कैसे चेंज होती है और उसका मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या है, ये सब डिस्कस किया। साथ में हमने इससे रिलेटेड कुछ टर्म जैसे एम्पलीट्यूड, फ्रिक्वेंसी, टाइम पीरियड, ये सब डिस्कस किया। अब करेंगे हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म इसकी, जिसको कहते हैं हम फेज़, है ना। लाइट आती है हमारे घरों में तो कभी टू फेज़ में आती है, कभी वन फेज़ में, कभी थ्री फेज़ में आती है। तो एक्चुअली फेज़ क्या है ये, है ना। तो जैसे हमने, हमें हमें पता है कि करंट और वोल्टेज दोनों ही क्या होते हैं, ऑल्टरनेटिवली, ऑल्टरनेट वोल्टेज में अपनी वैल्यू को ऑल्टरनेटिवली चेंज करते हैं। तो कभी ऐसे देखो ज़रा, ये मैंने मान लिया ये करंट है और यहाँ पर क्या हो गया, ये, ये ब्लैक पेन से मैं शो कर रहा हूँ वोल्टेज को, ये वोल्टेज को चेंज कर रहा हूँ मैं, देखो। तो यहाँ आप देखेंगे ज़रा, एक्चुअली फेज होता क्या है, किसी पर्टिकुलर टाइम में इलेक्ट्रिक करंट या वोल्टेज की पोजीशन और डायरेक्शन को हम फेज से शो करते हैं। तो किसी पर्टिकुलर टाइम देख लेते हैं, ये टाइम को शो करेगी ये साइड और ये इसकी मैग्नीट्यूड को शो करेगी वाई डायरेक्शन, ठीक है, ऑल्टरनेट करंट या वोल्टेज की। तो पर्टिकुलर टाइम ये देख लेते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो जरा, दोनों की पीक वैल्यू एक साथ आ रही है और दोनों के बीच में डायरेक्शन क्या है, ये देखो, दोनों का डायरेक्शन सेम है। तो यहाँ पे क्या कह सकते हैं हम कि दोनों का फेज सेम है, फेज सेम मतलब सेम डायरेक्शन में है। तो अगर इसका फाइव वन है और इसका फाइव टू फेज है तो दोनों के बीच में डिफरेंस देखें, अगर phi one minus phi two तो जीरो डिग्री है, दोनों पैरेलल हैं डायरेक्शन, ठीक है। यहाँ पर इस पॉइंट पे, चाहे इस पॉइंट पर देख लें हम, यहाँ पे दोनों सेम, हर जगह करंट और वोल्टेज की जो डायरेक्शन है सेम है। तो इस कंडीशन में V बराबर V naught sine omega T और I is equal to I naught sine omega T, phase same है दोनों की, ठीक है। हम इसी एंगल से क्या शो करते हैं, फेज को शो करते हैं। दूसरे डायग्राम में अगर ये वोल्टेज है और ये करंट है, तो ये वोल्टेज है, तो किसी पर्टिकुलर टाइम पे यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे करंट की डायरेक्शन तो देखो, ये करंट शो कर रहा ना, करंट पे टेंजेंट खींचे यहाँ पे, यहाँ पे करंट की डायरेक्शन ये होगी और यहाँ पर वोल्टेज की डायरेक्शन ये होगी। तो देखें जरा, तो यहाँ पर 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर फाइव वन और फाइव टू के बीच का जो एंगल है वो क्या है, डेल्टा फाइव यानी phi one minus phi two ninety degree है। तो अगर 90 डिग्री का फेज होगा वोल्टेज और करंट के बीच में तो उनका ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। यानी ये जो हमारा करंट है ये 90 डिग्री प्लस है, क्यों, क्योंकि ये ओरिजिन से ऊपर से चल रहा है, तो ये डॉट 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 इसका जीरो यहाँ होगा। तो जब इसका मैक्सिमम पीक वैल्यू है 90 डिग्री यानी I current की, उस समय वोल्टेज जीरो डिग्री पर ही है। तो इसका मतलब क्या हुआ, करंट हमारा 90 डिग्री आ गया है यहाँ पर। और अगर यहाँ से शुरू होता ऐसे तो हम कहें, कहते करंट हमारा 90 डिग्री बैक पीछे है ना, लैग कर गया। यहाँ पर लीड कर रहा है 90 डिग्री वोल्टेज को, यहाँ पर लैग कर रहा है, अगर यहाँ से इस तरह से चले, ठीक है। ये हुआ 90 डिग्री का एग्जाम्पल। अब एक एग्जाम्पल से और समझ लेते हैं इसको, 180 डिग्री के एग्जाम्पल से।
ये करंट है। वोल्टेज को अगर हम, वोल्टेज इस तरह से चले अगर ऐसे, तो देखें ज़रा करंट की पोजीशन यहाँ पर ये है और यहाँ पर ऐसे है, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों के फेज के बीच में कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, 180 डिग्री का एंगल। तो फेज डिफरेंस क्या होगा यहाँ पर, 180। इनसे अलावा कोई दूसरा भी हो सकता है, जैसे ये वोल्टेज है और साथ में करंट कुछ इस तरह से चल रहा है, कोई फिक्स डायरेक्शन नहीं है। तो किसी भी पॉइंट पर देख लेते हैं, यहाँ पर देख लेते हैं, देखें यहाँ पर, यहाँ पे वोल्टेज की डायरेक्शन ये शो हो रही है और हमारे करंट की डायरेक्शन इस तरह से शो हो रही है। तो ये जो एंगल बन गया ये इन दोनों के बीच का फेज डिफरेंस बन गया, ठीक है। तो इस तरह से हम फेज को आसानी से समझ सकते हैं। Thank you.